यार वीडियो भी बनानी है और आज मैं ट्राइपॉड भी लेकर नहीं आई हूँ। अब वीडियो शूट कैसे करूँ, इसको कहीं रख के देखते हैं। बट इसमें दिखेगा कैसे कि मैं क्या बना रही हूँ।
अरे यार कहाँ तू आईफोन के चक्करों में पड़ी हुई है।
अरे मैं आईफोन से वीडियो बना रही थी बट मेरी वीडियो ना बन नहीं रही। एक तो मैं ट्राइपॉड भी घर पर भूल आई हूँ और मैं ये चीज़ सोच रही थी अगर आईफोन वाले इसमें एक स्क्रीन एक्स्ट्रा दे देते या फिर कुछ फीचर्स और एनहेंस कर देते तो कितना मज़ा आ जाता।
इस चीज़ का सोल्यूशन मेरे पास है कि जो कि यहाँ पे है। अरे यार ये मुझे दे, क्या पकड़ा हुआ है, ये पकड़।
ये कौन सा फ्लिप फ़ोन है?
सब कुछ बताऊंगा मैं ये कौन सा फ्लिप फ़ोन है, पर थोड़ा सा आगे जाके। पर सबसे पहले समझाऊंगा कि फ्लिप सीरीज़ आईफोन से क्यों अच्छी है। वैसे तो आईफोन भी काफ़ी अच्छा है, पर फ्लिप सीरीज़ के अंदर कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं कि जो कि तुझे भी और इनको भी नहीं पता होंगे।
तो अगर आप भी एक नया स्मार्टफोन लेने के बारे में सोच रहे हो अपनी व्लॉगिंग और सिनेमेटोग्राफी के लिए तो अभी रुक जाओ, क्योंकि मैं भी रुक गई हूँ।
सबको लगता है कि आईफोन से बेस्ट वीडियो को शूट किया जा सकता है। ये चीज़ मैं भी मानता हूँ क्योंकि मैं भी एक आईफोन यूज़र हूँ। पर यहाँ पे जो सैमसंग की फ्लिप सीरीज़ है इसका कुछ अलग ही जलवा है और भाई जो इसके कमाल कमाल के फीचर्स हैं। सबसे पहले ये वीडियो स्पॉन्सर नहीं है सैमसंग की तरफ से, इस फ़ोन को मैंने खुद बाय किया है और जो चीज़ें आईफोन नहीं कर सकता वो फ्लिप कर सकता है। और इससे हम शूट करेंगे सिनेमैटिक वीडियो को। और जिनको लगता है कि फ्लिप फ़ोन से अच्छी वीडियो नहीं बन सकती, सैमसंग से वीडियोग्राफी नहीं हो सकती, उन सबको मैं जवाब देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर।
तो इस फ़ोन के स्पेशल फीचर्स क्या हैं?
स्पेशल फीचर्स तो खुल जा सिम सिम। तो ये पहला स्पेशल फीचर है कि अगर जैसा कि तू वहाँ पे अपने आईफोन को प्लेस कर रही थी ज़मीन के ऊपर तो वो ऐसे ऐसे गिर रहा था, है ना, पर इसको तो जस्ट ऐसे रख दे, इसके फ्रंट कैमरा को और इसके रियर कैमरा को तू आसानी से यूज़ कर सकती है बिना ट्राइपॉड के।
हम्म तो अभी मैं शूट कर रही हूँ सैमसंग फ्लिप के फ्रंट कैमरा से और इसका जो फ्रंट कैमरा है वो हमें मिलता है टेन मेगापिक्सल का और इसका फ्रंट कैमरा बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे तो।
और यहाँ पे आता है पहला स्पेशल फीचर कि जैसा कि ये जो मोहतरमा है पीछे, ये वहाँ पे मतलब कि काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड हो रही थी, मतलब कि अपने आप को आ, कि कहाँ पे अपना फ़ोन रखूँ, किधर रख के वीडियो बनाऊँ। तो इसके अंदर वो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर मुझे यहाँ पे इसको फोल्ड करना है, ठीक है, तो इस तरीके से जो मेरा फ़ोन है वो एक प्रोफेशनल कैमकॉर्डर की तरह बन जाएगा कि जिसे हम मतलब कि प्रॉपरली होल्ड करके वीडियो को शूट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे टेस्ट करते हैं फ्लिप सीरीज़ को और हिला के चेक करते हैं कि फ़ोन के फ्रंट कैमरा के अंदर कितना दम है। और मैं यहाँ पे वीडियो को शूट कर रहा हूँ फोर के सिक्सटी एफ के ऊपर। अगर आपके पास नॉर्मल फ़ोन होगा ना तो उसको आप ऐसे पकड़ोगे, राइट, ऐसे पकड़ोगे तो वो आपके फेस के सामने कुछ इस तरीके से रहेगा, मतलब कि ऐसे करके आप उसको यूज़ करोगे व्लॉगिंग के लिए। पर अगर आपने अपने फ्रंट कैमरा को वाइड एंगल में बनाना है, मतलब कि कन्वर्ट करना है, मतलब कि हैक लगा के, तो सिंपली आपने अपना फ़ोन फ्लिप मतलब कि फोल्ड करना है लाइक कुछ ऐसे। तो आप इसको इतनी दूरी से मतलब कि कंट्रोल कर सकते हो और ऐसे आप वीडियो को शूट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ से मैं भाग के देखता हूँ कि फ़ोन के कैमरास के अंदर कितना दम है। तो मैं फ्रंट कैमरा से वीडियो को शूट कर रहा हूँ सैमसंग फ्लिप फ़ोन से, और इसको मतलब कि होल्ड करना मतलब कि ना ये काफ़ी कंफर्टेबल है और क्लैरिटी वगैरह काफ़ी अच्छी है और इस तरीके से आपको वीडियो स्टाइलेशन मिलेगी। सो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसके रियर कैमरा से, और रियर कैमरा के अंदर आपको मिलता है dual camera setup, twelve megapixel का एक वाइड सेंसर और ट्वेल्व मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड सेंसर। अब जैसा कि ये जो लड़की है, अगर इसको मुझे दिखाना है ये कैसे दिखाई दे रही है, क्योंकि लड़कियों को आदत होती है बार बार अपना फ़ोन खोल के चेक करने की कि मैं कैसे दिख रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आप कर सकते हो। कैसे? सिंपली आपने यहाँ पे क्लिक करना है इस आइकन के ऊपर और आपकी जो पीछे वाली स्क्रीन होगी वो एक्टिवेट हो जाएगी, होगी एक्टिवेट। तो इस तरीके से आप अगले वाले को भी दिखा सकते हो कि वो कैसा दिखाई दे रहा है, मतलब कि आप मल्टी काम कर सकते हो इसकी स्क्रीन को यूज़ करके। यहाँ से आप यूज़ कर सकते हो इसका wide lens zero point five x के ऊपर और वन एक्स के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे आप देखो, ध्यान से नोटिस करो, इस लड़की के पीछे जो स्काई है उसका टोन कितना नेचुरल आ रहा है, और अगर आप इसके ऊपर कलर ग्रेडिंग करोगे तो भाई क्या ही मज़ा आएगा।
तो अभी मैं क्लिक करने वाली हूँ इसके फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा से फ़ोटोज़ और देखते हैं कि हमें कैसी फ़ोटोज़ क्लिक करके मिलती है।
We both know that just isn't true. Baby, I can't seem to trace it. This love was sacred, now it's got our knees on the floor.
सो, अब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ यहाँ पे इसके फ्रंट कैमरा से पोर्ट्रेट वीडियो मोड के अंदर, कि जिसे हम बोलते हैं वीडियोस के अंदर बैकग्राउंड ब्लर करना। अगर काफ़ी सारे बंदों के साथ व्लॉगिंग करता हूँ फ्रंट कैमरा से, तो मुझे यहाँ पे पोर्ट्रेट वीडियो मोड के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा वाइडर व्यू मिलेगा। तो इस तरीके से आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। और यहाँ पे आप देखो स्काई का टोन देखो और जो ट्री का कलर है वो देखो, और जो बैकग्राउंड ब्लर इसने किया हुआ है वीडियो के अंदर वो कितना नेचुरल आ रहा है। और अभी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसके रियर कैमरा से पोर्ट्रेट वीडियो मोड के अंदर, और आप फोर के के ऊपर पोर्ट्रेट वीडियो मोड के अंदर रियर कैमरा से शूट कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और फ्रंट कैमरा से भी आप शूट कर सकते हो फोर के के ऊपर। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी दिक्कत आती है वो क्या आती है, ज़रा सोचो। अगर आप व्लॉगिंग करते हो तो मोस्टली बंदे ऐसे करके व्लॉगिंग करते हैं, राइट, मतलब कि ऐसे करके अपने रियर कैमरा से शूट करते हैं यहाँ से, ठीक है। पर दिक्कत वहाँ पे आती है कि हमें दिखाई नहीं देता कि हमारे बाल, हमारा जो चेहरा है और जो हमारे कपड़े हैं वो ठीक ठाक आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं, और कोई ऐसी चीज़ तो फ्रेम में ऐड तो नहीं हो रही है कि जो कि गलत है। पर इसके अंदर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। सबसे पहले आपने जाना वीडियो मोड के अंदर, और मैं यहाँ पे रिकॉर्ड करूँगा अल्ट्रा वाइड लेंस से, लाइक कुछ ऐसे, ठीक है।
और यहाँ से आपने ऊपर की साइड इसके ऊपर क्लिक करना है इस आइकन के ऊपर, और जो आपकी कवर स्क्रीन होगी वो ऑन हो जाएगी। अब जैसे कि इसको मैं यहाँ से करता हूँ फ्लिप और यहाँ से करता हूँ वीडियो को बनाना स्टार्ट। अब यहाँ पे मैं अपने आप को भी देख सकता हूँ कि मैं कैसे ब्लॉग कर रहा हूँ, और बजाय इधर देखने के इधर देखने के मैं प्रॉपरली अपने लेंस के ऊपर देख के वीडियो को शूट कर सकता हूँ, व्लॉग को शूट कर सकता हूँ। और अल्ट्रा वाइड की वीडियो स्टेबलाइजेशन चेक करते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से भागता हूँ, तो आप मुझे बताना कि आपको वीडियो स्टेबलाइजेशन कैसे लग रही है इस फ़ोन की। सो, मैं यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसके रियर कैमरा से फोर के सिक्सटी एफ के ऊपर, और इसी फ़ोन का इनबिल्ट माइक मैं यूज़ कर रहा हूँ और मैंने माइक को रिमूव कर दिया। तो आप मुझे बताना कि ऑडियो क्वालिटी आपको कैसे सुनाई दे रही है। और यहाँ पे चेक करते हैं फोकसिंग सिस्टम, और मुस्की के ऊपर फोकस करके देखते हैं कि फोकसिंग के अंदर कैसे काम करता है। तो यार एक चीज़ नोटिस करो यहाँ पे कि जो इस लड़की का जो स्किन टोन है, जो लड़की का स्किन टोन आ रहा है यहाँ पे, ये काफ़ी मतलब कि नेचुरल सा आ रहा है। ऐसा नहीं लग रहा कि पेंटिंग वाले कलर्स आ रहे हैं या फिर पंची कलर्स आ रहे हैं। जैसी ये लड़की मुझे एग्जैक्टली दिखाई दे रही है वैसी आपको भी दिखाई दे रही होगी, और बिल्कुल आपको नेचुरल वीडियो मिलेगी इसके अंदर। और यहाँ पे है हमारी मुस्की, तो आप देख सकते हो कितना कमाल का ये नेचुरली ब्लर करता है वीडियो के अंदर बिना पोर्ट्रेट मोड को यूज़ किए। और अब बात करते हैं कुछ स्पेशल फीचर्स के बारे में और कुछ कमाल की कैमरा सेटिंग्स के बारे में। सबसे पहले आपने आना है मोर के अंदर, और मोर के अंदर जाके पहला मोड आपको मिलता है यहाँ पे प्रो मोड, कि जिसे हम बोलते हैं एक प्रोफेशनल मोड, कि अगर आपने कोई प्रोफेशनल फोटोग्राफी करनी है अपने फ़ोन से तो आप प्रो मोड को यूज़ कर सकते हो। और मोर के अंदर आके आपको मिलता है कमाल का फीचर कि जो कि मेरा फेवरेट फीचर है सैमसंग फ़ोन के अंदर, प्रो वीडियो मोड। और यहाँ से आप प्रो वीडियो मोड के अंदर शूट कर सकते हो four K twenty four F P S के ऊपर, कि जो कि एक सिनेमैटिक एफ पी एस है। और ये वाला फीचर बहुत ही कम फ़ोन्स के अंदर होता है, ठीक है। और four K twenty four F P S के ऊपर और four K sixty F P S के ऊपर प्रो वीडियो मोड के अंदर आप वीडियो को शूट कर सकते हो। और अपने फोकस को और अपनी शटर स्पीड को, I S O को और अपने माइक को भी आप कंट्रोल कर सकते हो कि आपने कौन सा माइक यूज़ करना है वो भी आप यहाँ से सेट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ से आप इसके प्रीव्यू को भी डिस्प्ले को ऑन करके ऐसे कुछ करके आप चेक कर सकते हो, लाइक कुछ ऐसे करके। और फिर आपको मिलता है नाइट मोड का ऑप्शन, और नाइट मोड के कुछ सैम्पल्स वीडियो के और फ़ोटो के मैं शेयर कर दूंगा। और फिर आपको मिलता है एक और कमाल का फीचर कि जो कि है सुपर स्लो मोशन। और अगर आपने शूट करना है one twenty F P S के ऊपर स्लो मोशन वीडियो को, तो यहाँ से आपने चूज़ करना है स्लो मो, ठीक है। और यहाँ से आप रिकॉर्ड कर सकते हो one twenty F P S के ऊपर स्लो मोशन वीडियो को।
और मोर के अंदर जाके आपको मिलता है फिर ऑप्शन डायरेक्टर व्यू का, कि जिसकी वजह से आप अपना फ्रंट कैमरा और अपना रियर कैमरा यूज़ कर सकते हो। और यहाँ से आप चेक कर सकते हो कि आपने कौन सा लेंस यूज़ करना है, अल्ट्रा वाइड यूज़ करना है या फिर आपने वन एक्स यूज़ करना है। ये अल्ट्रा वाइड हो गया और ये वन एक्स हो गया, और इसको आप कहीं भी उठा के लगा सकते हो। और यहाँ से आप इसके फ्रेम्स को भी सेट कर सकते हो, लाइक कुछ ऐसे करके और लाइक कुछ ऐसे करके, ठीक है। तो ऐसे भी आप वीडियो को शूट कर सकते हो। और फिर आपको ऑप्शन मिलता है यहाँ पे हाइपर लैप्स का, और हाइपर लैप्स के अंदर आप यहाँ पे शूट कर सकते हो हाइपर लैप्स को फोर के के ऊपर, यू एच डी के ऊपर और फुल एच डी के ऊपर। अब बता कौन सा फ़ोन रखेगी? ये वाला?
This one.
क्यों, ये क्यों रखना है? ये तो मैं अपने लिए लेके आया हूँ।
नहीं, मैंने तुम्हें एस ट्वेंटी फोर दिया, तुम मुझे फ्लिप नहीं दे सकते।
तो एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा रख ले, ये मुझे दे दे यार, मैं व्लॉगिंग करता हूँ।
नहीं, मुझे फ्लिप ही चाहिए, मुझे ये बहुत अच्छा लगा क्योंकि इसके फीचर्स इसको यूज़ करके मैंने देखा ना,
क्यों फ्लिप? अब अच्छा लगा है। पहले जब मैं बोल रहा था नहीं आईफोन के अलावा ना कोई और वीडियोग्राफी नहीं कर सकता, अरे फीचर्स के बारे में पता ही नहीं होता है तुझे भी और कुछ लोगों को, और ब्लेम करते हैं।
तो वही जब पता चलेगा तभी बोल रही हूँ ना, मुझे यही वाला चाहिए।
और सच सच बताना, तू भी बता कि जो तूने सिनेमैटिक वीडियो देखी है और आपने भी जो सिनेमैटिक टीजर देखा है वो आपको कैसा लगा है, और कमेंट्स में बताना। अगर आपको अच्छा लगेगा तो इसका नाम लिखना वैशाली, तो ये समझ आएगी कि आपको जो टीजर है वो अच्छा लगा।
तो अब मैं बताती हूँ ये फ़ोन कौन सा है, ये मॉडल कौन सा है जो फ़ोन मुझे मिलने वाला है। ये है Samsung Z flip five phone, मतलब मॉडल नंबर इसका फाइव है, सिक्स भी आ चुका है बट ये वाला फाइव है। और इसका जो कलर है ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा है।
मैं मैं बोल
हाँ, मतलब चूज़ इसने किया है।
हाँ, और बहुत सारे बंदों के दिमाग में डाउट आ रहा होगा कि मैंने सिक्स क्यों नहीं बाय किया, क्योंकि सिक्स और फाइव के अंदर हल्का फुल्का डिफरेंस है। जो इसका प्राइस है उसके अकॉर्डिंग ये उसको जस्टिफाई करता है, और जो चीज़ें ये नहीं कर सकता वो ये कर सकता है, और जो इसको प्रैक्टिकल यूज़ कर लेगा वो समझ जाएगा कि मैं सॉरी हम क्या कह रहे हैं।